Hello dear students, welcome to day 11। अब तक आपने 90 reading and writing blank solve कर दी होगी, क्योंकि हमने शुरुआत किया था तीन दिन पहले, तो रोज़ की 30 तो करनी ही है। आज ये वीडियो ख़त्म होने तक 30 और ख़त्म हो जानी चाहिए, यानी 120 रीडिंग एंड राइटिंग ब्लैंक्स आपकी सॉल्व हो जानी चाहिए। और एक छोटा सा काम कर लेना, आपने जितनी भी अब तक की है ना उसे एक बार वापस रिवाइज कर लेना। Hard will hardly it will take half an hour, okay. क्या आप एक बार खाली देख लो कि आपका कहाँ गलतियाँ हुई थी, उसे एक बार सुधार दो। और दूसरा एक प्रॉमिस आज मेरे को चाहिए कि आज जो टॉपिक चलने वाला है that is filling the blanks reading. Name suggest filling the blank reading, यानी ये सिर्फ रीडिंग में कंट्रीब्यूट करेगा। आज से वो रीडिंग एंड राइटिंग ब्लैंक तो 30 करनी ही थी, अब ये वाली ब्लैंक्स भी आपको 30 30 सॉल्व करनी है, यानी अब रोज की आप 60 ब्लैंक सॉल्व करेंगे। ये वाली सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्शन है रीडिंग में, ओके। ये वाली इजी है, ओके। जनरली स्टूडेंट्स को ये वाली हार्ड लगती है, पर ये वाली कंपैरेटिवली इजी है अगर आप समझ जाए तो, ओके। कैसे इजी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। पहले मार्क्स बता देता हूँ। ये 18 टू 20 मार्क्स कंट्रीब्यूट करेगी सिर्फ रीडिंग में, 18 टू 20 मार्क्स कंट्रीब्यूट करेगी सिर्फ रीडिंग पोर्शन के अंदर, ओके। टाइमर जनरल टाइमर है आपके ऊपर, जब भी आपकी एग्जाम चल रही हो तो ये ध्यान रखने का कि ये जब क्वेश्चन आ रहा है तो आपके ऊपर टाइमर में 12 मिनट बाकी होने चाहिए। ओके, 12 मिनट बाकी है तब आप सही टाइम पे जा रहे हो, ओके। 12 या 11, अगर आपके 9 या 7 मिनट बाकी है यानी आपने आगे बहुत टाइम ले लिया है। अब इस ब्लैंक के लिए टाइम शायद कम पड़ जाए, क्योंकि एक ब्लैंक सॉल्व करने के लिए 2 मिनट तो आपको देने ही पड़ेंगे, ओके। इसके अंदर भी सेम थोड़ा बहुत ग्रामर, थोड़े बहुत कोलोकेशन पेयर्स और कंटेक्स्ट समझ के आप आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन रोज की 30 30 सॉल्व करनी ही है आपको, ओके। 18 मार्क्स की है मिनिमम, तो उस पर ध्यान अच्छे से देना, ओके। अब फिलिंग द ब्लैंक्स रीडिंग में होता क्या है, पिछली वाली ब्लैंक में क्या था कि आप ऑप्शन पे क्लिक करते थे और 4 ऑप्शन खुलते थे। इसके अंदर नीचे ही ऑप्शन दे रखे होंगे, नीचे ही ऑप्शन दे रखे होंगे आपको खाली ड्रैग एंड ड्रॉप, इसलिए इस ब्लैंक को filling the blanks drag and drop भी कहा जाता है। आपको यहाँ से पिक करके उसे ड्रॉप करना है, ओके। पर अच्छे लोग हैं PTE वाले, वो क्या करते हैं कि आपको बहुत सारे ऑप्शंस नहीं देते। ये वाली ईजी क्यों बोली मैंने कि आपको इसमें ऑप्शंस माइनस करने हैं, ऑप्शंस कम करना है, क्योंकि वो क्या करते हैं, जैसे यहाँ पे ना हम क्वेश्चन बाद में पढ़ते हैं, हम पहले ऑप्शन पढ़ते हैं, poem, impossible, river, book, different, common, possible.
डिफरेंट और कॉमन ऑपोजिट वर्ड्स है। पोएम, बुक, दोनों का कुछ तो लेना देना है, दोनों पढ़ी जाती है। पॉसिबल और इम्पॉसिबल, ओके, इम्पॉसिबल पॉसिबल दो दे रखे हैं, यानी ये भी ऑपोजिट वर्ड्स है। और लास्ट में एक दे रखा है रिवर अकेला, लास्ट में एक दे रखा है रिवर अकेला, यानी ये तो आएगा ही, यानी ये तो आएगा ही, ठीक है। तो आपने पोएम या बुक में से एक आंसर आएगा, पॉसिबल इम्पॉसिबल में से एक आंसर आएगा, डिफरेंट कॉमन में से एक आंसर आएगा। तो एक दो तीन ब्लैंक हो गई, रिवर अकेला है यानी वो कहीं ना कहीं तो आएगा ही। ऐसे करके आपके ऑप्शंस पहले कम करो, ओके, इससे आपको फ़ायदा होगा। ये ट्रिक याद रखना, ऑप्शंस पहले देख लेना, जो दोनों सिमिलर लग रहे हैं उसे माइनस कर लो, okay. Then cut to what you have to do, you are reading a great. अब अपने पढ़ना शुरू करते हैं, you are reading a great, पढ़ क्या सकते हैं अपन, पढ़ पोएम सकते हैं और बुक पढ़ सकते हैं, दोनों पढ़ सकते हैं अपन, पोएम और बुक दोनों पढ़ सकते हैं। Second you are inside it, बाद में डालते हैं, आपको डाउट है कि यहाँ पे क्या आ सकता है वो बाद में, अभी आप उसको ऑप्शन को ड्रैग करो ही मत वहाँ पे, ओके। पर अपने को ये पता है कि पोएम या बुक दोनों में से कोई एक आएगा। In the right hand a novel's beginning, novel beginning, novel is a book, यहाँ पे बुक डाल दो, नॉवेल इज अ बुक, तो यहाँ पे बुक डाल दो, ओके। फिर ब्लैंक के पहले वाला वर्ड पढ़ा है फास्ट फ्लोइंग, तेज बहती, तेज बहती क्या होती है, नदी, तो फास्ट फ्लोइंग रिवर, ओके, यहाँ पे रिवर ऑप्शन डाल दो। The Bible the only thing they have in dash, अब यहाँ पे इतना सा पढ़ने से नहीं समझ में आएगा तो पूरा ही पढ़ना पड़ेगा। The range from hard boiled pulp fiction to classics to well the Bible, the only thing they have in dash, they have in what, the only thing we have in common, okay. एक सेंटेंस ऐसा कहा जाता है, we have in common, we have something in common, the only thing they have in common, okay. तो ये बड़ा ही कॉमन फ्रेज है, तो ये कॉमन वर्ड यहाँ पे आ जाएगा। They are so good that it is dash not to read on. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखना, देखो अपन ने पोएम रिवर मतलब पोएम वर्ड कट हो गया, कॉमन वर्ड अपन ने यहाँ डाल दिया तो डिफरेंट कट हो गया ऑटोमेटिकली, डिफरेंट को डिफरेंट तो आ नहीं सकता, अपना बचा क्या, पॉसिबल या इम्पॉसिबल, पॉसिबल या इम्पॉसिबल में से एक बचा तो इन दोनों में से एक यहाँ पे आना चाहिए। Good it is dash not to read on, not डाला है यहाँ पे ऑलरेडी, तो यहाँ पे इम्पॉसिबल आएगा। दो नेगेटिव वर्ड्स एक पॉजिटिव मीनिंग देना देने वाले हैं। It is not impossible not to read on, यानी इम्पॉसिबल है कि उसे ना पढ़ना चाहो आप, ओके, यानी आप इतने टेम्प्ट हो जाओगे कि आपको ये पढ़ना ही पढ़ना है, आप रुक नहीं पाओगे। तो ये इम्पॉसिबल यहाँ पे और नॉट यहाँ पे, यानी एक पॉजिटिव मीनिंग निकाल रहा है, इसलिए यहाँ पे वो ऑप्शन आएगा। एक और आंसर देख लेते हैं, रिवर, कॉमन, इम्पॉसिबल, बुक, सही है। चल हम्म, अब यहाँ पे देखते हैं, अगर ऑप्शन में से कुछ कम हो सकता है अच्छी बात है, नहीं हो सकता तो देखते हैं अपन क्या क्या कर सकते हैं। चांस है, चेंज है, थिंग्स है, सिचुएशन, गेस, ट्रैवल, आउटकम। अब इसमें ऑप्शंस कुछ लेना देना नहीं है ज़्यादा, तो हम थोड़ा मीनिंग में जाते हैं कि इसमें अब क्या हो सकता है। We believe that we can dash dash the things around us. हमें लगता है कि हम अपने आसपास की चीज़ों को डैश कर सकते हैं, बदल सकते हैं। उसको ट्रांसलेट करने का ट्राई करो कि हमें लगता है कि हम अपने आसपास की चीज़ों को बदल सकते हैं। We can change the things around us in accordance with our desire, हमारी मर्जी के हिसाब से। हमें ऐसा लगता है, अदरवाइज हमें ऐसा लगता है, वरना हम कोई फेवरेबल डैश नहीं देखते, हम उसका फेवरेबल डैश नहीं देखते। क्या? We don't think of the result. अगली लाइन दे रखी है रिजल्ट, रिजल्ट का ही मीनिंग होता है outcome. Okay, what is the final outcome, what is the final result. तो यहाँ पे आएगा रिजल्ट। ओके, जैसे Re-Order Paragraph में किया था कि वर्ड इंट्रोड्यूस होगा, आपको अगर उस वर्ड पे डाउट है क्या आएगा, आगे बढ़ते जाओ, रुक मत जाओ। ऐसा नहीं कि मैं ये, ये वाला जब तक ऑप्शन चूज नहीं होगा तब तक मैं आगे नहीं बढ़ूंगा। अपन आगे बढ़ते जाएंगे, आगे कहीं ना कहीं वो हिंट देते ही हैं। ओके, तो यहाँ पे आउटकम। फिर the dash that we hope to change, हमने डैश चेंज करने का सोचा था, हम क्या चेंज कर सकते हैं इसमें से? आउटकम तो चला गया, हम रिजल्ट तो अब चेंज नहीं कर सकते, चांस चला गया, चेंज आएगा नहीं तो change that we hope to change जैसे दो बार नहीं आ सकता। The situation that we hope to change, जो सिचुएशन हमने उम्मीद की थी बदलने की, ओके, तो सिचुएशन यहाँ पे आएगा। Travel we hope to change तो आएगा नहीं, कुछ लेना देना था नहीं। We turn around to dash into the distance, अब यहाँ पे डिस्टेंस दे रखा है तो एक ऑप्शन है ट्रैवल, दूसरा ऑप्शन है गेज। ओके, गेज यानी देखना, मुड़ के देखना, बोलना, गेजिंग। ओके, गेज यानी देखना। Of the past we can barely see, यहाँ पे वर्ड दे रखा है सी, हम बड़ी मुश्किल से उसे देख सकते हैं। ओके, देखना is again called gaze. Okay, उन्होंने कंफ्यूज करने के लिए डिस्टेंस और ट्रैवल वर्ड दिया है और आगे जाके सी दिया है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा मीनिंग समझना पड़ेगा कि यहाँ पे अगर सी वर्ड है तो we can barely see it, यानी हम पीछे मुड़ के जब अपने पास्ट को देखते हैं तब हमें बड़ी मुश्किल से वो दिखता है। ओके, तो बेयरली सी इट। तो कभी भी ऐसा कुछ लगे कि ये ऑप्शन ऐसे ही नहीं दिया हुआ होगा, ओके, वो कंफ्यूज करने के लिए ही ऑप्शन देंगे, ट्रैवल ऑप्शन ऐसे ही नहीं दिया हुआ होगा कि कुछ लेना देना नहीं है, नहीं, उन्होंने कुछ तो सोचा होगा। So it is not that simple, इसलिए मैं बोल रहा हूँ डेली कितनी, थर्टी, ओके, हार्डली आपको फोर्टी मिनट्स लगेंगे। ओके, इसके बाद हमने कई ब्लैंक्स अटैच की है, उसमें आंसर्स भी आएंगे, मार्क करो अपने आंसर्स, आपका रेशियो कितना आ रहा है कि हमने टोटल सपोज हर एक ब्लैंक four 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 marks की आ रही है, टोटल मार्क्स काउंट करो, टोटल ब्लैंक कितनी थी और आपका कितना स्कोर आया, बस वो नीचे कमेंट बॉक्स में मेरे को लिख के बताओ। मिलते हैं अपन कल।